कोरोना संक्रमन के मद्धिन हजर देश वापी लोगडाउन को लेकर कई कोरोना योद्धा मैदान में हैं और अपने से दूर रहकर अपनी डूटी करते हुए आमजन को सुरक्सित रखे हुए हैं इन योद्धाओं में चिकित्सा कर्मी, पुलिस कर्मी समेथ, सफाई कर्मी पिछले कई दिनों से आमजन को कोरोना से बचाव में अहम भूमी का निपा रहे हैं सोमबार को करमचारी कोलोनी में फ्लैग मार्च के दोरान निकले फुलिस अदिकारियों एव फुलिस बलों का यहां के लोगों ने पुस परसा कर स्वागत किया वहीं तालियां बजा कर होसला अफजाई दिकी वहीं कोलोनी वासियोना इलाके में सफ़ाई करने वाले सफ़ाई कर्मियों पर भी पुस परसाकर एम तालिय बजाकर अभी नंदन किया इस्थानी लोगों के अनुसार चिकित सक पुलिस कर्मी एम सफ़ाई कर्मी समेत कई योद्धा जो कोरोना महामारी के चलते उनकी सुरक्सा में जुटे हैं और मौत के बीच दीवार बनकर खड़े हैं ऐसे योद्धाओं के वज़ा से ही बाडमे में कोरोना संक्रमत पाव नहीं पसार पाया है बाडमे में कोई कोरोना पैसेंट परभावी नहीं मिला है इसका उनका स्वागत करने के दन्यवाद देने के लिए बिलकुद बड़े जो अधिकारी भी थे उन्होंने भी वार्डवाशियों का दन्यवाद दिया यह वार्डवाद सिंह के समस्त प्रोस्वालों ने साथ मि अभी हमारे भी कोरोनी के लोगों ने यह मानस बनाया कि क्यों ना हमारी जो कोरोना की रक्षा के लिए जो पुलीस वाले दिन रात सड़कों पे कोरोना से बचाओ के लिए मैनत करें तो हमारी सोसाइटी वालों ने मिलकर यह तैग कि क्यों नहीं इनके वसले को इनकी स्सक्राइच करते कि बाहर नहीं आए वरना कोरोना मार देगा है इसलिए सारी इस सोसाइटी ने मिलकर उनके स्वागत के लिए हमने तालिया बजाकर उनका होसला आशाज की कुछ़ वर्सा करकर पूरी सोसाइटी ने इन सभी पुली स्वालों की होसला की हमें बहुत आनन्दित संद मेशूस हुआ ताकि हम सब ने इनकी होसला अफजाई करकर हमने इस कोरोना को मादेने में कुछ सहयोग किया उनके अनुसार बार्मेर पुलीस के अधिकारियों, जवानों, एंसफाई कर्मियों का फूल वर्षा कर यहां के लोगों ने होसला अफजाई की ताकि ये कोरोना योग्दा और मजबूत रहकर कोरोना से बार्मेर का बचाव करते रहे